अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the course. पिछले लेसन में हमने सीखा था कि इंस्टाग्राम पर अपनी प्रोफाइल कैसे बनाते हैं। तो हम आज ज़रा इंस्टाग्राम को और अंडरस्टैंड करेंगे, समझेंगे कि उस पर क्या क्या ऑप्शंस होती हैं, आप कर क्या क्या सकते हैं, ठीक है। तो हम ज़रा इंस्टाग्राम को खोलेंगे और उसको समझेंगे। तो इंस्टाग्राम पे आपके पास नीचे पांच टैब्स होती हैं, ठीक है। सबसे जो लेफ़्ट पे टैब है आपकी, मतलब आपके लेफ़्ट पे जो टैब होता है वो एक घर का निशान बना है, जो कि आपका होम पेज है, इसलिए वो घर का निशान है, जिसको आप जब खोलते हैं तो आपकी फीड आती है, यानी जिस जिसको भी आप फॉलो कर रहे हैं, जिन जिन लोगों को आप फॉलो कर रहे हैं उनकी लेटेस्ट पोस्ट्स, ठीक है, जो जो वो अपना कंटेंट डाल रहे हैं वो आपको देखने को मिलता है। उन्होंने क्या पिक्चर्स डाली, साथ उनका कैप्शन आपको देखने को मिलता है। तो होम पेज पे ये होता है। उसके साथ आपका होता है एक मैग्नीफाइंग ग्लास, जो कि हम सबको मालूम है, इसका मतलब होता है सर्च। सर्च, यहाँ पे आप नए लोगों को डिस्कवर कर सकते हैं, नए प्रोफाइल्स डिस्कवर कर सकते हैं। आ, इसमें आप यहाँ जाकर सर्च में जाकर किसी का आपको ऑलरेडी पता है, आप उनको यहाँ पर लिखकर, जैसे हम ढूंढना चाहें, शाहिद आफरीदी को ढूंढना चाहते हैं इस पर, ठीक है, हमने शाहिद आफरीदी को ढूंढ लिया और यहाँ से फिर फॉलो कर लिया, ठीक है। तो इस सर्च पे आप जिसको भी ढूंढेंगे, जिस भी अकाउंट को आपने फॉलो करना है, आप ढूंढ सकते हैं, ठीक है। फिर एक आता है प्लस का बटन। इस प्लस के बटन को जब आप दबाते हैं, यहाँ से आप अपनी चीज़ें अपलोड करते हैं, यानी आपने कोई पिक्चर डालनी है, आपने कोई वीडियो डालनी है, वो यहाँ से अपलोड हो जाएगी। उसके बाद एक साथ में हार्ट बना हुआ है, हार्ट पे आपकी नोटिफिकेशंस आती हैं, ठीक है, कि आज आपको किसने फॉलो किया या आपकी कौन सी चीज़ को किसने लाइक किया, किसी ने आपके ऊपर कमेंट किया, ठीक है, वो सारी नोटिफिकेशंस यहाँ पे आ जाती हैं। यह ये आपके एक्टिविटी पेज कहलाता है। उसके बाद एंड में गोल जहाँ बना हुआ है, जहाँ पर आपकी प्रोफाइल पिक्चर नज़र आ रही होगी, ये जाहिर सी बात है, इसको क्लिक करेंगे तो आपकी अपनी प्रोफाइल खुल जाएगी। अब यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, एक यहाँ ग्रिड बनी हुई है, ठीक है, इस ग्रिड पे क्लिक करते हैं तो ये आपकी जितनी भी आपने फ़ोटोज़ और वीडियोस डाली हुई होती हैं वो यहाँ पर नज़र आती हैं, ठीक है। और जो उसके साथ वाला है, ये वाला बटन, यहाँ पर आपको किसी ने टैग किया होता है, आपकी कोई पिक्चर डाली होती है, वो यहाँ पर सारी नज़र आती हैं। ये आप नहीं, ये दूसरे लोग डालते हैं जिसमें आप टैग हुए हुए होते हैं। एक एडिट प्रोफाइल का बटन है, यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल एडिट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर इनसाइट्स का एक बटन है, जहाँ पर आपको अपनी इनसाइट्स नज़र आती हैं, जिन पे हम बाद में आएंगे तो आपको मैं समझा सकूँगी, ठीक है। अच्छा, जब आप होम पेज पर जाते हैं तो होम पेज में एक एरो बना हुआ है कोने में, ठीक है, इस ऊपर टॉप राइट कोने में, इसमें आप जाएंगे तो यहाँ पर आपका आता है डीएम्स, डायरेक्ट मैसेजेस। यहाँ पे आप लोगों से जैसे व्हाट्सएप पे या अपने फ़ोन पे मैसेजेस पे बात करते हैं, उस तरह अपने फॉलोअर्स से या इंस्टाग्राम पे जो भी अकाउंट्स हैं उनसे आप इंटरैक्ट कर सकते हैं, उनसे आप बातें कर सकते हैं, उनसे आप चैट कर सकते हैं, जिस तरह आप व्हाट्सएप पे करते हैं बिल्कुल वैसे ही, ठीक है। तो ये आपका इनबॉक्स है, ठीक है। यहाँ पे आपको मैसेज आते हैं, यहाँ से आप मैसेज लोगों को करते हैं। फिर उसके बाद फीड पे जब भी कोई पोस्ट होती है उसको अगर आपने लाइक करना है तो आपने हार्ट दबा दिया, उस पर आपने कमेंट करना है तो ये वाला बटन दबा दिया और अपना कमेंट यहाँ पर छोड़ दिया, ठीक है। फिर आप ये वाला बटन दबाते हैं तो आप इसको अपनी स्टोरी में डाल सकते हैं या आप इसको किसी और के साथ शेयर करके उन्हें ये चीज़, ये पोस्ट भेज सकते हैं। फिर यहाँ पर जो कोने में एक बैनर जैसा आइकॉन है, इसको जब आप दबाते हैं तो ये पोस्ट सेव हो जाती है, यानी आप इसको बाद में भी एक्सेस करके देख सकते हैं ताकि एक जगह पर सेव हो जाए, स्टोर हो जाए और आपको दोबारा ढूंढनी ना पड़े। ये बेसिक यूज़र ऑप्शंस हैं जो कोई भी इंसान जो इंस्टाग्राम को इस्तेमाल कर रहा है उसको इस्तेमाल करने आने चाहिए। ये बिल्कुल बेसिक शुरू शुरू की चीज़ें हैं। जब आपको ये समझ आएंगी और जब आपको इनको इस्तेमाल करने की आदत हो जाएगी तब आप के लिए आसान होगा इसमें और चीज़ों को समझना, ठीक है। लेकिन अगर आप इंस्टाग्राम पे बिल्कुल नए हैं तो ये चीज़ें आपको पहले समझ आनी चाहिए। इंस्टाग्राम को इस्तेमाल करना कोई बहुत मुश्किल नहीं है। अगर ये मैं चीज़ें आपको ना भी बताऊं तो उसको इस्तेमाल करना इतना आसान है कि आप उसे थोड़ा वक्त देंगे तो आपको उसको इस्तेमाल करना आ जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत एक सिंपल सी शॉर्ट सी वीडियो थी। अगली वीडियोस में मैं इन डेप्थ जाऊंगी। So thank you for watching. अगली वीडियो में फिर हम और सीखते हैं।